दोस्तों, रेल सवारी डब्बा में अप्रेंटिसशिप की भर्ती निकाली गई है। इसके लिए जो आवेदन प्रक्रिया है, इसमें दसवीं पास जो कैंडिडेट है सिर्फ दसवीं किए हैं उनको भी मौका है। दसवीं के बाद अगर आपने आईटीआई किया है आपको भी मौका है। जो बारहवीं पास है उनको भी मौका दिया गया है। आवेदन प्रक्रिया ऑनलाइन माध्यम से स्टार्ट किए गए हैं। बात करें इसमें एप्लीकेशन फ़ी का, तो एप्लीकेशन फ़ी जो लगेंगे सिर्फ जनरल ओबीसी वालों के लिए सौ रुपये है। बाकी एससी एसटी जो फीमेल कैंडिडेट है, फिजिकल हैंडीकैप है, उनको कोई भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। बाकी की जो डिटेल जानकारी है मैं अपने स्क्रीन पर चलकर बताता हूं और साथ ही साथ इसी वीडियो में आपको फॉर्म भरने का भी ऑनलाइन तरीका बताने वाला हूं, ताकि आपको फॉर्म भरने में कोई परेशानी ना हो। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करेंगे ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। फिलहाल अपने स्क्रीन पर चलते हैं और बताते हैं कि कैसे जो ये भर्ती निकाली गई है आ, सवारी डब्बा कारखाना में, इसका फॉर्म आपको भरना है, स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे सवारी डब्बा कारखाना के हम ऑफिशियल वेबसाइट पर है और यहीं से आप अप्रेंटिसशिप के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले कुछ जानकारी आपको बिल्कुल समझ लेनी चाहिए ताकि आपको पूरी डाउट कन्फ्यूजन आपका दूर हो पाए। देखिए, इससे जुड़ी तमाम जानकारी के लिए online update S T M dot in के वेबसाइट पर आएंगे। लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में ही आपको इसका लिंक मिलेगा या वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, जहां से आप पूरी जानकारी यहां से समझ सकते हैं। यहाँ पर जैसे अप्लाई कब से कब तक स्टार्ट हुई है तो समझ लीजिए, तो 22 तारीख से इसका अप्लाई स्टार्ट है, 21 जून तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 1010 पदों पर ये जो है अप्रेंटिसशिप की बहाली है, जिसमें फ्रेशर कैंडिडेट के लिए भी है, जो सिर्फ 10वीं पास है उनके लिए है, जिसमें आपको जो स्टाइपेंड दिए जाएंगे छः हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिए जाएंगे। वही कोई आईटीआई किए हुए उन्हें सात हज़ार रुपये दिए जाएंगे, कोई अगर ट्वेल्थ किए उन्हें भी सात हज़ार रुपये स्टाइपेंड के रूप में आपको दिए जाएंगे। बाकी की और भी डिटेल जानकारी यहाँ से नोटिफिकेशन को मैं डाउनलोड कर कर आपको बताता हूँ। यहाँ से नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करेंगे, आपके सामने इसका जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो खुलकर आ जाता है, जिसमें पूरी जानकारी इस अप्रेंटिसशिप भर्ती के बारे में बताई गई है। देखिए, ये जो अप्रेंटिसशिप का नोटिफिकेशन नंबर है वो आपको यहाँ पर मिलता है। ये जो एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं ऑनलाइन माध्यम से है, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर इन्होंने कुछ डेट दिया है कि फॉर्म कब से कब तक भरे जाएंगे। इसके अलावा जो फ्रेशर के लिए बहाली है वो कितनी है, किस ट्रेड में कितनी है, वो आप देख पाएंगे। मतलब सिर्फ 10वीं पास है फिर भी आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे इन ट्रेड में, जैसे carpenter, electrician, fitter, machinist, painter, welder, इसमें आपकी बहाली है जो टोटल 320 पद आपके लिए रखे गए हैं। वही कोई आईटीआई किए हुए हैं उनके लिए 670 पद रखे गए हैं इन ट्रेड में, आप अप्लाई कर पाएंगे। वही कोई अगर 12वीं किए हैं तो वो एमएलटी रेडियोलॉजी और पैथोलॉजी के लिए भी वो अप्लाई कर सकता है, इसके लिए भी 10 सीटें निर्धारण किए गए हैं। बाकी इन्होंने कुछ एलिजिबिलिटी कंडीशन रखा है फॉर्म को अप्लाई करने वाले कैंडिडेट के लिए, जैसे जो कैंडिडेट आईटीआई किए हैं उनका जो एज है 15 साल से लेकर 24 साल तक होनी चाहिए। बाकी आपका जो एज जो काउंट होगा यहाँ पर डेट लाइन है, इस डेट लाइन के अकॉर्डिंग होगा। बाकी जो नॉन आईटीआई वाले हैं जो सिर्फ दसवीं पास है तो उनका एज जो होगा पंद्रह साल से बाईस साल होनी चाहिए। और एज में रिलैक्सेशन है, पाँच साल का छूट मिलेगा एस सी एस टी को, तीन साल का छूट ओबीसी वाले कैंडिडेट को, दिव्यांग कैंडिडेट होंगे या एक्स सर्विसमैन वाले होंगे उन्हें दस साल का जो है एज में आपको छूट मिल जाएंगे। बाकी यहाँ पर और भी डिटेल जानकारी समझ सकते हैं, जैसे आईटीआई वाले कैंडिडेट के लिए क्वालिफिकेशन क्या बोले गए हैं, तो बताया गया है कि आप दसवीं जो है पचास प्रतिशत अंकों के साथ आपने पढ़ाई किया होगा, जिसमें आपका साइंस और मैथ रहा होगा, साथ में आपने नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट जो आईटीआई होते हैं वो आपने किया होगा, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिटर, इलेक्ट्रिशियन, मैकेनिस्ट में जो एक साल का आपका जो है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग पीरियड आपके होने वाले हैं। बाकी कारपेंटर, पेंटर, वेल्डर में करते हैं तो भी आपकी क्वालिफिकेशन वही होनी चाहिए और एक साल का ये आपका अप्रेंटिसशिप के ट्रेनिंग होंगे। वही कोई programming and system admin assistant में करते हैं तो इसमें भी दसवीं बोले गए हैं और आपके पास आईटीआई होने चाहिए। और यहाँ पर देखिए फ्रेशर कैंडिडेट के लिए बताया गया कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप फिटर, इलेक्ट्रिशियन, मैकेनिस्ट में कर सकते हैं। आप दसवीं पास पचास प्रतिशत अंकों के साथ किया होगा, जिसमें आपने साइंस और मैथ दसवीं में पढ़ा होगा तो अप्लाई करेंगे, लेकिन आपकी जो पीरियड है वो बढ़ जाएगी ट्रेनिंग का, ये दो सालों का आपका ट्रेनिंग होने वाला है। तो इस प्रकार देख पाएंगे। वही एमएलटी, रेडियोलॉजी, पैथोलॉजी में आप देखेंगे तो बारह भी बोले गए हैं, जो फिर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो पढ़े हैं वो कैंडिडेट भर सकते हैं। एक साल तीन महीने की आपके ट्रेनिंग होने वाले हैं। बाकी ट्रेनिंग के दौरान जो है आपको स्टाइपेंड यानी सैलरी भी मिलेंगे। जो फ्रेशर कैंडिडेट है सिर्फ दसवीं किए हैं उन्हें छः हज़ार है। वही कोई बारहवीं किए हुए हैं उन्हें जो है सात हज़ार है। कोई आईटीआई किए हुए दसवीं के बाद उन्हें सात हज़ार रुपये मिलेगा। अब अप्रेंटिसशिप होता क्या है तो समझ लीजिए। देखिए अप्रेंटिसशिप एक प्रकार का शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग है, जैसे कि आपने देखा एक साल दो साल आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। जिस ट्रेड में आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे उस ट्रेड के अकॉर्डिंग जो भी काम होंगे आपको सिखाए जाएंगे। इससे फ़ायदा क्या होता है तो देखिए रेलवे में जब भी वैकेंसी आती है तो वहाँ पर आपको बोला जाता है कि अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया है तो वहाँ पर एस करें। वहाँ पर एस करते हैं तो अप्रेंटिसशिप वाले कैंडिडेट को बेनिफिट मिलता है। अगर आपका नंबर कम भी होता है अप्रेंटिसशिप किए रहते हैं तो आपकी सिलेक्शन की चांसेस जो है बढ़ जाती है। ऐसे प्राइवेट सेक्टर में भी आपके लिए अपॉर्चुनिटी बढ़ जाती है। तो आप चाहे तो अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के प्रोसेस इन्होंने बताया कि कैसे अप्लाई करना है। अप्लीकेशन फ़ी हमने आपको बताया है कि सिर्फ जनरल ओबीसी को सौ रुपये देने हैं, बाकी ऑल कैंडिडेट को कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। फॉर्म को अप्लाई करने का direct link online update STM के वेबसाइट पर है, तो यहाँ पर आप डायरेक्ट अप्लाई वाले लिंक पर क्लिक करेंगे। आपके सामने इस प्रकार का पेज खुलेगा जहाँ पर अप्लाई करने के लिए फिल द ऑनलाइन एप्लीकेशन का विकल्प मिलते हैं, जिस पर आपको क्लिक करना है। अब आपको बताना है कि आप आईटीआई वाले हैं या फ्रेशर है, वो आप यहाँ से बताएंगे। उसके बाद जो भी आपका नाम होगा, आप अपना पूरा नाम जो कि टेंथ के आप मार्कशीट सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग लिखेंगे, पिताजी का नाम लिखेंगे, माताजी का नाम लिखेंगे, नेशनलिटी इंडियन रहेगा। उसके बाद आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है, जो मैक्सिमम साइज होगा वो 200 के बी से ज़्यादा नहीं होगा और 2 के बी से नीचे भी नहीं होना चाहिए। यहाँ से आपको उससे अपलोड करना है। अगर आपके माता पिता रेलवे में एम्प्लॉयज है तो यहाँ पर यस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर बोला गया है कि तमिलनाडु जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज होता है उसमें अगर आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा तो आप यहाँ पर यस करें, अन्यथा नो वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। यस करेंगे तो आपको जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर मिले हैं उसकी जानकारी आपको देनी है। बाकी आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं अपना कैटेगरी आप यहाँ से चयन करेंगे। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा यहाँ से कैलेंडर मिल जाता है। सबसे पहले जो भी आपका साल होगा यहाँ से साल को बढ़ा घटा सकते हैं। जो महीना होगा उससे इस प्रकार चयन करेंगे और डेट को इस प्रकार आपको चयन करना है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आपका जो भी आधार नंबर है और पूछा गया है, पैन नंबर है तो उसकी जानकारी आप दे सकते हैं। आपका जेंडर क्या है, लड़का है या लड़की है वो बताएंगे। आपके शरीर में जो है कोई ऐसा निशान होगा जो जला का हो, कटा का हो, तो वो ऐसा दो निशान आपको यहाँ पर बतानी है। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपसे कॉन्टैक्ट डिटेल पूछी जाएगी, जिसमें आपको बताना है कि जहाँ भी आप रहते हैं उसका पिन कोड क्या है वो लिखेंगे। अब एड्रेस वन में आप अपना विलेज लिख सकते हैं, एड्रेस टू में पोस्ट ऑफिस लिख सकते हैं, अपना सिटी यहाँ पर बताएंगे, डिस्ट्रिक्ट बताएंगे, स्टेट बताएंगे, मोबाइल नंबर बताएंगे, ईमेल आईडी बताएंगे। या आपका एड्रेस अलग तरीके से है तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर एड्रेस को फिल करेंगे। जो आपसे कॉन्टैक्ट डिटेल पूछी गई उसके बारे में जानकारी देनी है। उसके बाद नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करना है। अब यहाँ से जो विकलांग कैंडिडेट है, पीएच वाले कैंडिडेट, उनके बारे में जानकारी पूछी जाती है कि अगर आप है तो आप दीजिए जानकारी, नहीं है तो यहाँ पर आप जो है नॉट अप्लीकेबल वाले ऑप्शन को ठीक रहने दें और नेक्स्ट वाले विकल्प पर क्लिक करें। अब आप अगले पेज पर आते हैं जहाँ पर क्वालिफिकेशन की जानकारी देनी है। जैसे टेंथ स्टैंडर्ड में आपको एग्जाम पास के बारे में बताना है तो देखिए बहुत सारे अलग अलग स्टेट है जिस जहाँ पर टेंथ को अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे बहुत सारे स्टेट में एस एस एल सी के नाम से जाना जाता है, बहुत सारे स्टेट में उसे मैट्रिक के नाम से जाना जाता है। तो आपका जिस भी अकॉर्डिंग हो आप अपने अकॉर्डिंग जानकारी यहाँ से बताएंगे। उसके बाद जो भी आपका दसवीं की जो मार्कशीट हो या सर्टिफिकेट हो उस पर आपको एक सर्टिफिकेट नंबर मिला होगा, सर्टिफिकेट होगा तो सर्टिफिकेट के ऊपर में ही आपको वो नंबर मिल जाएगा, उससे लिखेंगे किस वर्ष आपने जो है इससे उत्तीर्ण किया है वो जानकारी आप यहाँ से बताएंगे। साथ ही साथ कितने नंबर आपको मिले हैं वो बताएंगे और बताएंगे कि कुल कितने का एग्जाम हुआ था और आपका जो अगर नंबर है ग्रेड में है तो वो बताएं, नहीं तो आपकी परसेंटेज में जो भी होगी ऑटोमेटिक ये उठा लेता है। इससे अकॉर्डिंग कोई अगर इंटर भी किया है तो आप इंटर का भी जानकारी आप यहाँ से दे सकते हैं, अगर किया है तो, नहीं किया तो एन ए आप चुन सकते हैं। आप किया है तो दे दे दीजिए। फिर जो सर्टिफिकेट नंबर है, कब पास किया है, कितना नंबर मिला है, कुल कितने का एग्जाम हुआ था, परसेंटेज आपको आ जाएगा, नहीं है तो एन ए आप कर सकते हैं।
अब यहाँ पर तीन नंबर में आपसे पूछा गया है कि अगर आप एमएलटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप एस करेंगे। अब देखिए एस करेंगे तो एमएलटी का जो क्वालिफिकेशन है, आप नोटिफिकेशन देखेंगे तो आपको बताया भी गया है कि एमएलटी सभी कैंडिडेट नहीं कर सकते। यहाँ पर देख पाएंगे एमएलटी रेडियोलॉजी पैथियोलॉजी में है, जिसमें बोला गया है कि आप बारहवीं पास होने चाहिए और बारहवीं में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपने पढ़ा है तभी आप यहाँ पर एस करें, नहीं किया है आप सिंपली नो वाले विकल्प पर क्लिक करें। और एस करेंगे तो नीचे आपको जो है ट्रेड का प्रेफरेंस नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी एमएलटी में दो ट्रेड है, रेडियोलॉजी पैथियोलॉजी, तो आपको ये सब ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर मान लीजिए आपको ये नहीं करना है, आप नो करेंगे तो फिर यहाँ पर आपको बोला जाएगा कि आप बताइए कि आप जो है किस ट्रेड में करना चाहते हैं, वो ट्रेड का प्रेफरेंस आप यहाँ से दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको जो है पाँच छः प्रेफरेंस पूछे गए हैं, तो यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग जो भी ट्रेड रखना चाहते हैं आप इस प्रकार चयन कर सकते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद अब जो है आपको डिक्लेयर करना है, जैसे इस चेक बॉक्स पर टिक करना है, एक ऑप्शन मिलता है क्लिक here for OTP, जिस पर क्लिक करेंगे आपके नंबर पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी को फिल करना है। उसके बाद लेकिन ओटीपी जो है आपको नंबर पर नहीं मिलते हैं, यहीं पर देखिए क्लिक here for OTP का जो ऑप्शन दिए गए हैं, जिस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ओटीपी आ जाएगा, उसी ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलता है click here to save your application का, जिस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, जहां पर आपने जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन भर दिया है। अब जो जनरल वाले होंगे, ओबीसी वाले होंगे, उनको पेमेंट करना होगा। आप क्लिक जो यहाँ पर ऑप्शन दिएगा प्रोसीड टू पेमेंट गेटवे, जिस पर क्लिक कर कर सौ रुपये का पेमेंट करेंगे। अगर आपको पेमेंट नहीं लगता है तो डायरेक्ट आप click here to print acknowledgement वाले विकल्प पर क्लिक कर कर इसका प्रिंट ले लेंगे। इस प्रकार जो है आप इस अप्रेंटिसशिप का जो फॉर्म है आप भर सकते हैं। बाकी आगे जो भी अपडेट आएगा, जैसे मेरिट लिस्ट को लेकर भी या अन्य जो भी अपडेट आएगा, इनके वेबसाइट पर आप विजिट कर सकते हैं, या इसका अपडेट मैं टेलीग्राम व्हाट्सएप पर दे दूंगा, आप यहां से ज्वाइन कर सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा मैंने इस अप्रेंटिसशिप का फॉर्म कैसे भरना है उसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी दिया। बाकी आगे के जो भी फर्दर अपडेट होगा वो मैं अपने Whatsapp Channel टेलीग्राम के माध्यम से आप तक अपडेट करने की कोशिश करूंगा। आप वहां जरूर जुड़िए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।